ओम सिरी गने सायन अमा दोस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 अप्रेल रविवार के रासी फल्क के बारे में कि यह दिन करक रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पकोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगो से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चड़ी दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा करक राशी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आपका प्रियास आज आपको अच्छी कामिया भी दिला सकता है यदि आप राजनीती में विश्वास रखते हैं तो इस समय प्रियास कर सकते हैं आपको सफलता प्राप्त हो सकती है संतान पक्ष आज अनुकूल रहने की संभावना बन रही है आज आपको अचानक धन प्राप्ती के भी अवसर प्राप्त हो सकते हैं इसमें आपका भग्य अच्छा साथ देगा साति सात आज आपके प्रतेक कारे सरल्टा पूरुवक संपन होंगे किसी मनोहर इस्थल पर प्रवास हो सकता है पुराने मित्रों से मुलाकात होगी जो लाबदैक रहेगी धर की साज सजावट में नयापन लाएंगे वहन शुक भी आज आज आपको प्राप्त होगा नई यो अभी रूची विशेश रहेगी आपकी आज अनेको एक्छाएं पूरी हो सकती है जिससे आप प्रसन चित रहेंगे और बहुत समय से अटकी हुई कोई योजना पूर्ण हो जाएगी जिससे आपको अच्छा धनलाब भी होगा जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा और संतोस की भवना का अनुबब होगा इश्वर की आरादना जाप और अध्यात्मिक्ता आपको सांतिक अनुबब कराएंगे कार्य छेत्र में अपनी महनत से सफलता मिलेगी इसके फलसरूप आत्म विश्वास बढ़ेगा और मन उत्साहित रहेगा कार्य छेत्र के सवी का काम सफल होंगे अठके हुए कार रहे आज पूर्ण हो सकते हैं गिरहें एम शंतान संबंदित सुब समाचार मिलेंगे विध्यारती मोज मस्ती करेंगे और पढ़ाई में जो महनत की है उसका फलस फलता के रूप में भी मिलेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके जट योजना तैयार करनी चाहिए और उस पर अमल भी करने की आवश्यक्ता है अन्यता आप फाइनेंसियल समस्याओं के बीच खुद को गहरा पाएंगे कार्यभार की आज अधिकता रहेगी जिससे शाररिक तता मांसिक रूप से ठकान का अनुबब करेंगे मनोरंजन सौंदर्य प्रशादन आभूशन आदी के पीछे आज खर्च हो सकता है तनाव से बचने के लिए अपना कीमती वक्त बच्चों के साथ गुजारें जल्दबाजी में फैसला ना लें ताकि जिन्दगी में आगे आपको पच्चताना ना पड़े साथी साथ अपना काम किसी और पर ना टालें और स्वेम अपना कार्य करने की आदर टालें माता पिता का अवस्चे ध्यान रखें क्योंकि उनकी सेवा के बिना भग्य और सुक की प्राप्ती असंभव है साथी साथ किरोध पर नियंत्रन एम वानी पर आज आपको सेयम रखना पड़ेगा ऐसा ना हो कि किसी का भला करने की आफत को गले आप लगा बेठें आग पानी और वाहन दुरगटना से समल कर रहें बदनामी और निसेदादमक विचारों से दूर रहना आपके लिए हित कर रहेगा दैनिक कारों में थोड़ा अवरोध आएगा साथी साथ कुछ परिस्तितियां आज ऐसी बन सकती हैं जो तनाव बढ़ाएंगे धार में कारों के पीछे धन खर्च हो सकता है नए काम में रुकावट आ सकती हैं समस्याओं को सुल जाने के लिए किसी की सला आप अवश चलें दोस्तों से वाद विबाद करने से बचें ब दोस्तों प्रेम संबंदों को मदूर बनाए रखने का प्रियास सफल हो सकता है दामपत्य जीवन आज अच्छा हो सकता है दामपत्य जीवन में तनाव उत्पन हो रहा है वहवी आज समाप्त हो सकता है आपको लव पार्टनर के साथ रोमांस करने का भरपूर मुका मिलेग और आपके रिस्ते में मजबूत ही आएगी अपने प्रेम प्रसंग के बारे में इधर उधर की बाते ना करें आपको अपने जीवन में प्यार और रोमांस का स्वागत करने के लिए तयार रहना चाहिए यदि आप किसी रिष्टे में पहले से हैं या किसी की तलास में हैं तो वे मिल सकता हैं तो आपको इस मामलों में खुषी मिल सकती हैं रोमांटिक आकरसन की आज संभावना है मनोरंजन के लिए आज आप उनके साथ सिनेमा देखने जा सकते हैं और लंच वे डिनर भी आप साथ करेंगे दोनों के बीच कोई तोफो का भी आज आदान प्रदान होगा दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे भार की आज अधिकता रहेगी लेकिन अपने प्रियासों से कारों में आपको सफलता मिलेगी व पर छेत्र में आज माहूल काफी अच्छा रहेगा और वैपार वैवसाय में आपको सफलता अच्छी प्राप्त होने की संभावना रहेगी आर्थिक लाब प्राप्ती के रास्ते खुल सकते हैं धनलाब संचय करने का भी प्रतन सफल हो सकता है साथ-साथ आज आपको अपने वैवसाय को लेकर कोई यात्राएं हो सकती हैं जिनका आपको शकारत्मक परिणाम प्राप्त होगा जिया दोस्तो वैवसाय के द्रश्टी से आज की स्तिति आपके लिए काफी अनुकूल रहने वाली है और इस समय कुछ अच्छा लाब आपको प्राप्त हो सकता है जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे, विध्यारतियों के लिए भी दिन आज का मिला जुला रहने वाला है, दोस्तो बात कर लेते हैं आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है, दोस्तो ब्रहम भे वे पीडा की इस्तिती आज उत्पन होने के पूरे आसार बने हुए रहेंगे, खान पान पर आज आपको विसेज ध्यान देना होगा, वरना पाचन के रिया खराब हो सकती है, जिसके कारण पूरे दिन मन खराब रहेगा, स्वैम का ध्यान रखें और खुद को किसी भी तरह मांसिक रूप से कमजूर ना पढ़ने दें, तनाव को दूर करने के लिए आप अपने खान पान पर ध्यान दें और अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वास्त रहें। आपको दूर करेंगे, जो भी आपके जीवन में परेशानिया चल लगी हैं, समस्त परेशानियों का अंत्र करेंगे, और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी, और आपको शबी कार्रे बहुत यासानी से बनने लगेंगे, दोस्तो भगवान शुर्यदेव का आपको प्राप्त हो, सचे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैशुर्यदेव अवश्य लिखें, और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, धन्यवाद